मारत ने चंद्रयान को सफल बनाया, भारत ने रचाय तिहास चंद्रयान 3 ने चंद्रबा की सतय पर सफल तापुर्वक किया लैंडिंग इस नोंने विश्व में देश का नाम किया रोशन चंद्रबा के दक्षनी धुरूप पर उतरने वाला भारत बना पहला देश चंद्रियान थ्री के सफ़ा लैंडिंग के बाद पिये मोदी ने जोहांसबर्ग से लाराय तरंगा देशवासियों को दिबताई कहा ये पल अवश्वास मरनी सफ़ा लैंडिंग पर बोले पिये मोदी कहा ये समय जीत के चक्रपत पर चलने का है बोले अब बच्चे कहेंगे चंदा मामा टूर के हैं चंद्रियान थ्री को बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष समराच चौधरे ने बताया सही और जताई खुशी कहा पीये मोदी के निर्थित में देश का नाम अब पूरी दुनिया में हुआ रहा शे चंद्रियान थ्री के सफल लेर्णिंग को सियम नितीश कुमा ने चताई खुशी एसरो के वैग्यानिकों को दी नितीश कुमा ने बताई डिप्टे सीम ते जस्वी आदो ने चंद्रियान थरी के चांद के दक्षनी दुरूपर सफलता परवक लेंडिंग पर दी बधाई भारती वैग्यानिकों की मेहनत और काबलियत ने अंतरक्ष में भारत को एतिहासिक उपलब्धी दिलाई मुख्यमंत्री हिमंद सुरे ने चंद्रियान थरी के सफल लेंडिंग को देखा लाईव सीम ने जताए खुशी कहा अमारे महान वैग्यानिकों की कड़ी मेहनत द्रड़ता और लगन की बदौलत में लें सफलता उत्क्रिस्ट और सक्सेस्पूल लेंडिंग चंद्रियान ने चंद्रवन में किया है इसके लिए इससे जुड़े सभी सदेश्यों को मैं बहुत-बहुत सुपकामनाय देना चाहता हूँ और देश्वासियों को भी इस सुने रहे अफसर के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई गरता हूँ चंद्रियान त्री के सफल लेंडिंग पर बोले के इंद्रिय बंत्र अश्विनिकुबार 24 कहा अब चंदा मामा दूर के नहीं रहे अब चंदा मामा घर के हो गए है चंद्रियान त्री के सफल लेंडिंग पर पटना में जश्ण के इंद्रिये विद्याले में चात्र और सिक्षकों ने देखी सफल लेंडिंग चंद्रियान्त्री के सफ़ा लैंडिंग पर राची में जश्टन का महौल एक दूसरे को मिठाई खिलाकर लोगों ने खुशी का अज़ार किया बोले अब चांद पर लहराएगा भारती ज़ंटा चंद्रियान्त्री के सफ़ा लैंडिंग पर धनबाद के रणधीर वर्मा चौक पर हुली और दिवाली जैसा महौल आतश बाची और मिठाई खिलाकर लोगों ने जटाई खुशी पटना के बापू परिक्षा परिक्षर का सीम नितीश कमारे कि आउदखाटन देश के सबसे बड़े परिक्षा परिक्षर में शुमार है बापू परिक्षा परिक्षर बापू परिक्षा परिसर में 16,000 परिक्षारती एक साथ दे सकते हैं परिक्षा, 13,000 परिक्षारती ऑल्लाइन दे सकते हैं परिक्षा, मैट्रिक इंटर के अलावे प्रतियोगी परिक्षाओं का होगा आयूचल सीम के काफिले को लेकर रूख की गई एंबुलेंस पर पुलिस ने दी सफाई बोले ADG ट्राफिक सुधान शुकुमार का एंबुलेंस को किस परिस्तिती में रूका गया इसकी हो रही है चार्च ब्यार में दिखने लगा है ट्राफिक नियमों में सकती का असर बोले ADG ट्राफिक सुधान शुकुमार का लोग खुद ही कर रहे यातायात नियमों का पालग और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि माह अपरेल से ले करके अभी तक करीब-करीब यैसे पटना जिले का जो आकड़ा है उसके हिसाब से करीब-करीब 75,000 वाहनों के गृत चलान निर्गत करके और शमन की कारवाई की गई है उसी तरीके से मुजफ़र पूर जीले में करीब 18,55 बाहनों के गुरुद जो नियमों का उलंगन करते थे उनके गुरुद चालान निर्गत करके शमन की करवाई की गई है सीट बटवारे को लेकर इंडिया गटबंदन में अभी सिखी स्तान बिहार में सीट शेरिंग को लेकर भागपा माले बना रही दबाओ सीट शेरिंग को लेकर शक्ति सिंग यादो का बयान कहा सीट बटवारे में बिहार में नहीं है कोई दिक्कत हर प्लिटकल पाटियों का हर लोकसभा में कुछ न कुछ उपस्थिती होती है उसको आप सीट सेरिंग से जोड़ करके नहीं देखिए वो अपनी मजबूती संगठन का आकार वह उदेश था उनका कहने का सभी प्लिटकल पाटियों जो इंडिया के घटक दल हैं एक लक्ष को लेके चल रहा है कि क्या देश की जनता देश के मुद्दा के साथ रहेगा या देश मोदी के साथ रहेगा जो देश को बरवाद किया सीट शेरिंग को लेकर वाम दलो के दबाओ पर बोले बीचेपी प्रवक्ता कुंतल कृष्णन कहा घमंडिया गटबंधन है इसका कोई आधार नहीं है बोले चुनाओ से पहले बखर जाएंगे ये लोग और इनका घमंड इतना बड़ा है कि ये पूरा घमंडिया गटबंधन अपने ही वज़े से तूटेगा और इसकी शुरुआत आप देख रहे हैं बैई बिहार में आज के दिन में सिर्फ दो लोगों के पास राजनतिक ताकत है भारतिय जनता पार्टी के पास और लालू प्रशादियादों के पास पर आपस में ये लोगों का चुकी कोई भी कॉमन मिनिमम प्रोग्राम नहीं है कोई भी कॉमन एजendsर नहीं है सिर्फ और सिर्फ मानने नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जनता पार्टी के खिलाफ मेरेज अफ कन्वीनियंस के तहट आपस में ये लोगे कॉडिनेशन बनाने की कोशिस कर रहे हैं इसलिए इनकी इस तरह की आपसी लड़ाई तो सामने आएगी ही आएगी मंत्री लेसी सिंग ने 25 अगस्त को धमदाहा में होने वाले राजके शहीद दिवस से कारिक्रम कलिया जायसा कहा हर साल की तरह इस साल भी शहीदों को दी जाएगी शद्धान चलिए पचीस तारीकों सहीद दिवस है और इस बार माननिय मुख मंत्री नितिश कुमार जी के दोरा केवनेट से सुकृती मिली कि राजकी ये समारो घोसित किया गया है हर वर्ष यहां के सभी जितने भी समाज से भी है सभी राजितिक दल के लोग मिलके मनाते थे हम लोग सहीद दिवस जीतरना मानजी के बयान पर बोले मधन शेद मंत्री सुनील कुमार कहा मानजी का नीची बयान है शराब बंदी का पूर्ण नशाब बंदी जारी रहेगा सर्वे में पंचानबे फीसदी महिलाओं ने शराब बंदी का किया है समर्थन माजी जी ने असम्मली में अकाउंसिल में पक्ष में वोट दिया था 2016 में इसलिए और यह भी मैं बताना चाहूंगा कि अब तक लिए 132 लोगों को इनकी मौतें शराब बेरेली शराब उसके गुई थी 44 लाख रुपया 132 अस्पित परिवारों को मिल चुका है और शेश हम लोग उसका प्याद्मीन है हम लोग शिकर उसका भी दुपतान करता है ग्राबेर दिकास मंत्री शरवन कुबार ने जीतर नामाजी के शराब बंदे खत्मे करने वाले बयान पर किया है पलटवार का हमाजी की अपील से कोई नहीं सुन रहा बोले जब सरकार में रहते तब विरोद नहीं करते बातों पर अब कोई बिहार का गरीब भरोसा नहीं करेगा चुकि हर गरीब जानता है कि शराब बंदी होने से हमको फैदा हुआ है जो महलाय है वो भी चाहती है कि आज जिर्फ बिहार में नहीं बलकि पूरे देश में सराब बंदी हो जीतर नामानजी के शराब बंदी वाले बयान पर मंतरी रतनेश सदाने कि अपलेटवार कहा जीतर नामानजी सठ्या गये हैं अब इनकी बात का कोई वैल्यू नहीं मानजी ने दारू ताड़ी और बालों से प्रतिबंध हटाने वालों को वूर देनी की कही थी बात सठ्या गये है सठ्या इसलिए गया है कि उमर तो 87-85 हो गया है जीतर नामानजी के बयान पर भाई वेरेंद्र ने किया पलटवार कह अब जीतर नामानजी कुछ भी बोल सकते हैं वियार की जनता उन्हें नहीं देती है भाव सवाल है कि जीतर नामानजी आज क्या बोलेंगे कल क्या बोलेंगे उनकी कोई राजिती में अहमियत नहीं रह गई है इसलिए उस पर ब्यान देना उचित नहीं है पूर्व मुख्यवंत्री जीतर नामानजी के बयान पर पूर्व डिप्टी सेम्तार के शोर प्रसाद ने दी प्रतिक्रिया कह शराब बंदी को सब लोगोंने सर्व सेहमती से किया था लागू लेकिन शराबबन्दी से अति पिछड़े लोगों का रूजगार हो गया है लागू किया था लेकिन इसके जो और कई पक्ष हैं तो कहीं कहीं सरी जीता ना माजे जी की चिंता है तो इस चिंता को आने वाले दिनों में दोजार पचीस में जब हमारी सरकार बनेगी सहरसा में मेडिकल कॉलिज बनाने के बिहार सरकार के फैसले पसियासत पीजेपी प्रवक्ता अरवन्द सिंग ने नितीश सरकार पर साधा निशाना कहा ये लोग सर्फ घोशना करते हैं इनको पूरा नहीं करते लालो प्रसाद यादों के लिए चाता लेकर खड़े अधिकारी पर सुशील मोदी के ट्विट्ट पर आजड़े ने किया पलटवार आजड़े ने फेस्बुक पर पोस्ट कर लिखा धूप और बारिश में चाते का प्रयोग करें ताकि चाते के से बच पाए मुर्थी लगाने के दावे पर कॉंग्रिस बदायक ने बोला हमला बीजे पी के सांसद को पुराने गजट की दिलाई आद का अश्वेनी चौबे को हो गई है भूलने की बीमारी सिक्षा वभाग और राजवाओन के बीज तकरार जारी राजभवन और सिक्षा वभाग दोनों ने कुलपती की नियुक्ती को लेकर निकाले हैं आवेदन पत्र कुलपती की निक्थी के लिए राजपॉन और सक्षा भवाग में बबवाद दोनों के आवे दन जारी करने के बाद सामने आया वभाग का टकराओ सिक्षा बभाग और राजबॉण की इस तनातनी पर सियासा चारी सितना पक्षॉ और विपक्ष के बीच वार पलट वार चारी कांगरस आउट में ये सिक्षा बभाग का किया समर सिक्षा बभाग और राजबावन के भी इस तनातनी पर आजडी की प्रतिक्रिया विधायक भाई वेरेंद्र ने राजबावन पर साधा निशाना कहा जान बूश कर तनातनी कर रहा राजबावन परंपरा ऐसी नहभाया जा रहा था लेकिन वहां के लिए था जहां राजबावन दोनों मिलकर सहमधी से करते थे वहां मनमानी तरीके सोहरा इसलिए राजबावन अगर फैसला ली है यह भूसी का निक्टी करें यह बहुत काविले तारीफ है राजबावन और सिक्षा वभा के वबाद पर बीजेपी ने बोला हमला बोले बीजेपी प्रवक्ता कुंतल कृष्ण कहा राजब सरकार का नियुक्ती के लिए निकाला गया वे ग्यापन गलत बगाह इंसा के बाद 24 अगस्तक इंटरेट सेवा बंद सुरक्षा को देखते हुए सरकार ने लिया फैसला बगाह के नगर थाने अलाके में महावेरी जूलस के दोरान दो पक्षों में रही इंसक जड़प जड़प में दोनों ओर से हुई पत्राव और तोन फॉर आगज़िए बगाह इंसा वामने में पलिस का अक्षन पलिस ने 15 लोगों को हिरासत में लिया सभी लोगों से कूछ ताच कर रही पलिस बगाहा इंसा के बाद शांती बाहल करने की कोशिश जा रही शांती बाहल करने के लिए पलिस ने जन प्रतनिदियों के साथ की बेठक महावेरी जुलस के दौरान दो पक्षों में हुआ था बबा मुत्यारी महावेरी यात्रा में इंसा के बाद पट्री पर लोट रही जिन्दगी मैसी और दर्पा अलाके में शांती बहाल महावेरी इंसा के बाद अलाके में स्थिती सामान महावेरी इंसा के बाद अब घर से बाहर निकलने लगे लोग शहर के बाजारों में खोले गई दुकाने जरूरी सामानों की खरीद के लिए घर से बाहर निकन रहें लोग मोतियारी में राजियू रंजन हत्याकांड पर सियासत बीजेपी के शिष्ट मंडले राजियू के परिजनों से की मुलाखात परिजनों को सांत्वाना देते हुए न्याय कदिया भरोसा सीथा मणी में मनाये गया अमर शहीद रामफल मंडल का शहादत दिवस समारों बीजेपी अधर्च समराच चौदरी सहित वरिस्ट नेताओं ने दीश्रधान जली अररिया में पत्रकार विमल यादो की हत्या के विरूद में कैमूर में पत्रकारों ने निकाला अकरूश मार्च सीम के नाम जीम और स्पी को सौपा गया पर पत्रकार विमल यादा उतियाकान के विरूध में, मद Alrighty-पूरा में पत्रकारों ने निकाला प्रतिरूध मांश उ ह्ट पत्रकार के परिशनों को 50 लाख रुपय और हिक सरकारी नौकरी की मांट देवगर पहुंची बीजेपी के संकल प्यात्रा मद उपर में श्यामा प्रसाद मुखर्च उच्छ विद्याले परिसर में जनल सभा का किया गया आयू जनल संकल प्यात्रा को संबदित करते हुए बाबुलाल मरांडी ने बोला हीमंत सोरीन पर हमला कहा आदिवासियों की जमीन लूटने में लगे हैं सीम सोरीन बोले पूरे राच्छ में ब्रस्ट आचार्ब शरम पर डुम्रे उपचुनाओ के लिए एक्शन मूट बी जेमम उपचुनाओ के लिए जारी के स्टार प्रचार उको की लिस्ट जैमेम के स्टार प्रचार रुखों के लिसमें जैमेम सुप्रम उश्रिब सोरिण, सीम हिमान सोरिण कराम जैमेम प्रत्याशी के पक्ष में प्रचार करेंगे दोनों कॉंगर्स से अविनाश पांटे समी 36 नीताओ को बनाय गया स्टार प्रचार दुम्रियूप चुनाव को लेकर तैयारी में राजनेतिक पार्टिया घरेडी सांसद चंद्रप्रकाश ओधरी ने जेमेम पर चुनाव में धन्बल और शराब का इस्तेमाल करने का लगाया रूप सांसद चंद्रप्रकाश ओधरी के बयान पर जेमेम ने किया पर अटवार जेमेम प्रवक्ता विनूत पार्ड़े ने सांसद चंद्रप्रकाश ओधरी पर साधा निशाना इस छेत्र की जनता उस जगनात महतों को जानती है जो 1932 की बात करता है जिस ब्यक्ति ने 1932 के आंदोलन में सी एंटी एस पीटी एक्ट के आंदोलन में अपनी कुर्बानी दी हो उसको छेत्र की जनता राज की जनता नहीं भुल सकते गुमला के भर्नों में बजरंग दल के बंद का दिखासर दुकान बंद कर लोगों ने जटाया विरूद श्यो मंदे टूटू में प्रतिबंदत मान सफेकनी को लेकर बुलाए गया था बंद शतीस गर्ड शटाब घुटाले खुलेकर जारखंड के 32 यगोँ पर जारखंड के वित्य मन्त्री रामेश्वर उराओ के आवास पर भी इडी का चापा अजारी बाग में भी इडी का एक्शन वय उसाई लक्ष्मिया अग्रुवाल के क्रयाधार विकास कुमारा ग्रवाल के घर पर एडी के रेट गिरडे में बीचेपी के पूरो विदायक नर्भै शाहबादी के घर भी एडी के चापा नर्भै शाहबादी के भतीदे नीरच शाहबादी है शराब कारूबारी दुमका में भी एडी की टीम कातावर्टो चापा वेवसाई योगेंद तिवारी के ठकानों पर एडी की टीम ने की रेट शराब घोटाले कुलेकर घोड़ा में कारणाबरी अमर टेक करी वाल के आवास कर एडी की रेड, एडी के दस साधिकारों की टीम ने की चाप एमारी उपार्टमेंट पे रेड कल एडी के सामने पेश होंगे सीम सोरेन, जमीन गोटाला मामले में एडी ने भीजा है समय राची के एडी ओफिस में सीम सोरेन से एडी करेगी पूस्ता, 14 अगस्त को एडी के सामने पेश नहीं हुए थे सीम सोरी जबीन गोटाला मामले में एक्शन में एडी पूर वाई एस शवी रंजन पर लगे आरूपों की होगी चार्च परता पूर वाई एस शवी रंजन का गलत तरीके से दो एकर से ज़ादा ज़ादा जबीन कपजा करने का आरूप सीओ और पुलिस सभेज कर कबजा करने के आरूप पटना सथी में गांधी सितुफल से एक शक्स ने गंगा नदी बे लगाई शलांग टीम कर रही चार्च कटियार के खंका महले में तालाब में दो कुइंटल बशलियों की मौत कुछ लोगों पर तालाब में जहर डालने के आरूप जारबाद के सरकारी कारयाले में करमचारी को पिस्टल देखा कर धंकाने वाला गरफतार आरूपी से पिस्टल भी बरादा जमुए में मानसिक रूप से बीमार बेचेने की पिता के अत्या पत्थर से कूच-कूच कर उतारा मौत के खाट बोकारों में आवासी बजले गिरने साई क्योवा की मौत बाइक से जाने के दौरान हुआ हादसा कौपाल गंच के कटिया में कौशल विकास से केंदर बे हुई चोरी के लैपटॉप का पुलिस्निक एक खुलासा 21 लैपटॉप के साथ चार शातिर चोर गर अफ्तार साईब गंच में जनरल सोर में चोरी करते हुए नावालिक को लोगों ने पकड़ा बजली के खंबेज से बांट करकी पिटाए पटना ए बीचे पिने था निलेश मुख्या के दल्ले मेलाच के दौरान मौत 31 जुलाई को अपराधियों ने मारे थी आठ गो लिया बेतिया में नरकटिया गंच में नावालिक से रेप की कोशिश फेड़ता ने स्पी और स्टी पियों से लगाई न्याई की गुहार लखी सराय में अपराधियों के खलाब पुलिस सक्त पुलिस ने 46 फराड मोस्ट वांटेड बदमाशों की सूची चारी बटना में बदमाशों के खलाब बदमाशों ने दो एको कुमारी गोली दोनों घालों का पीम सेश में चल रहा है लाच रामगर वे चोरी के आरोप में एक वैक्ती की पीट-पीट कर हत्या ग्रामिनों ने उतारा मौत के खाट पुलिस कर रही चार्च जमुए में मामौले वेवाद को लेकर भतीचे ने चार्चा की गला रेद कर की हत्या ग्रामिनों ने पुलिस को दीचान काई लखी सराय में आपसे वेवाद नहीं है की बार पीट और लाठी डंडे से पीट-पीट कर बदमाश हुए फरार पुलिस कर रही है चार्च मुंगेर पुलिस ने ट्रांस्पोर्टर रामचंदर यादो हत्या मामली का किया खुलासा पुलिस ने बताया आपसे वर्चेस्ट्रो को लेकर की गई हत्या मुंगेर में ट्रांस्पोर्टर के हत्या को लेकर पुलिस्निंग की बड़ी का रर्वाई हत्या में शामल साथ आरूपियों को पुलिस्निंग की अगर अफ्तार मुंगेर में आईटी से फैक्टरी के पास सुछी ट्रांस्पोर्टर के अते हैं गर अफ़तार अप्राधियों के पास से दो पिस्टल दो कट्टा सही तकई कारतूस बर आमद होड़निया में एक महिला कौंस्टेबल लेकी आत्महत्या महिला कौंस्टेबल नीतू राय ने घर में लगा एक फासी सतरह तारीक से ही ज्यूटि पर नहीं आ रहे थी महिला कौंस्टेबल आत्महत्या की सूछना के बाद मौके पर पहुंची पलिस सुपाल के करी हो जमुआ टोल ला मेकार से मिला शक्त का शौला वारिस शौख से संसरी इलाके में पुलिस कर रही है चार्च सबस्तेपर के उदा पट्टी में चोर को अस्थानी ये लोगों ने पकड़ा लोगों को देखकर मौके से फ़रागुए तीन चोर पुलिस पहुंची जाच कर पुर्णिया के दमदा में चोरों ने सरकारी स्कूल को बनाया निशाने स्कूल का अताला तोड़कर चोरी की घटना को दिया इंचा जानाबाद में पती पत्टी गया हाई वोल्ट्रिस ज्रामा चार साल बाद विडेश चिफ से लोटने के बाद पती पत्टी को घर में रखने से कर रहा इंका पतियाब के खाइवल्टिस ज्रामे की सूचना के बाद मौके पर पहुंचे पलिस पलिस के आने के बाद पतिय अपने दोस्तों के साथ फरा पत्ना में शराबी यूअक का हाईवल्टिस ज्रामा जैप्रकाश नगर में शराबी ने मचाया उत्पा कटियार के कोड़ा थाना इलाके में रफ्तार का कहर ढूमर पल के पास टैंकर के चपेट में आने से तीन बाइक सवार घाय वेतिया में रफ्तार का कहर सुनू वरिया पंचायत के बाबू चोला के करीब बेकाबू ट्रक ने बीए की छात्रा को कुछ ला मुझजफर पूर नगर निगम के खुली पोल समयर नाले गेट पर पल्टा पानी का टैंकर टैंकर पर लेटने से लगा जा अरडिया फार्बिस गंच सड़क पर हादसा बेकाबू कार ने खड़े ट्रक में मारी टकर बारह से जादा लोग खाये बेगो सराह में दर्दनाक सड़क हादसे में बीजे पी नेता की मौट तेज रफ़तार पे कवए ने बीजे पी नेता को कुछ ला जमुए में पेड से ठकराई कावर्यों से भारी कार देवघर से पूजा कर मजफर पूल लोट रह थे कावर्यों अरडिया के फारबेस गंच में तीज रफ़तार कार ने खड़ी ट्रक में मारी टकर हादसे में कार सबारी के दर्जल से अधिक लोग खाये हाज़पर में आकाशे बजले गिने से जोपड़ी में लगी आग आग लगने से जोपड़ी में सो रह पती पत्नी की मौट सुपाल सदर अस्पताल में ए एन एम शात्राओं ने किया कारिशाला कायोचर ने प्रसों के दोरान बरती जाने वाली सावधानियों को दी गए जानकारी बीगो सराय में दर्दनाग सड़क हादसे में बीजे पी नेता की मौट तीज रफ़तार पिक अप वैर ने बीजे पी नेता को कुछला जमुए में पेड से ठकराई कावजे से भड़ी कार देवघर से पुजा कर मजफर पूर लौट रहे थे कावजे अररिया के फार्विस गंच बेतीज रफ़तार कार देव ख़ड़ी चक में बारी ठकराई से में कार सवार कई लोग खाए हाज अपर में आकाशिय बजले गिरने से जोप्री में लेगी आग आग लेगने से जोप्री में सो रहे है पती पती की मौट